नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? Paisa To Banega में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सैटरडे का दिन है, कल रात को बहुत बारिश हुई थी कंटिन्यूअसली। मैं जहाँ पे हूँ वहाँ पे एनवायरनमेंट बहुत ही अच्छा है, आप ये चिड़ियों की चहल पहल देख ही सकते हो, सुन ही सकते हो। बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही सीरियस टॉपिक के FREAK TRADES. तो मुझे काफ़ी सारी क्वेरीज आई थी कि सर आपने इसके ऊपर क्यों वीडियो नहीं बनाया, काफ़ी लोगों ने बना लिया। तो उसका मैं आंसर आपको देता हूँ कि मैंने देर क्यों की इसके ऊपर वीडियो बनाने के लिए। बट एक मज़ेदार मैं आपको बात बताऊं, जो लोग ये FREAK TRADES के बारे में वीडियो बना रहे हैं या तो अलग-अलग फोरम्स पे सब हम लोग कंप्लेन कर रहे हैं, उन लोगों को मैं पूछूं कि आज से करीबन डेढ़ साल या दो साल पहले एक बहुत बड़ा स्कैम हुआ था जिसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया था, जिसके ऊपर शायद दो तीन यूट्यूब चैनल ने ही वीडियो बनाया था या तो बहुत कम लोगों ने बात की थी। वो था को लोकेशन स्कैम, एनएसई को लोकेशन स्कैम। अगर पता नहीं हो आप लोगों को, जो मुझे पता है, जो नई जनरेशन अभी आई ना ट्रेडिंग में, उसको पता नहीं होगा कि ये को लोकेशन स्कैम क्या है। एनएसई को लोकेशन स्कैम गूगल में करो। अब वो मैं FREAK TRADE के बारे में बोलूंगा, पर वो स्कैम को मैं थोड़ा रिलेट करना चाहता हूं आप लोगों के साथ। वो स्कैम में हुआ क्या था कि एनएसई के सर्वर जो मेन होते हैं ना, जहां से ट्रेडर एग्जीक्यूट्स होते हैं, तो कहीं जो, अ, ब्रोकर पार्टिसिपेंट्स होते हैं ना, उसको सर्वर के पास में कहीं पे लोकेशन दिया जाता है ताकि थोड़ी स्पीड आए ऑर्डर एग्जीक्यूशंस वगैरह में। मैं, मैं अभी टेक्निकलिटीज में नहीं जाना चाहता क्योंकि टेक्निकल चीज़ बोलने जाऊंगा तो लोगों को, अ, पता नहीं चलेगा। तो को लोकेशन में एनएसई के टॉप ऑफिसर्स इन्वॉल्व थे वो स्कैम में, ठीक है। और दूसरी काफ़ी सारी अथॉरिटी के टॉप टॉप बीस, अ, बीस पच्चीस से भी ज़्यादा ऑफिसर्स इन्वॉल्व थे। और कुछ ब्रोकर्स मिलके, कुछ एनएसई ऑफिसर्स मिलके ये जो टेक्निकल सेटअप है इसके इस तरह से फ़ायदा उठाया कि कुछ काफ़ी सारे ऐसे ट्रेड्स किए गए जिसमें उनको काफ़ी सारे प्राइजेस, जो स्टॉक या इंडेक्स की प्राइजेस होती है ना, वो थोड़ा चंद सेकंड पहले पता चल जाती थी। तो अगर आपके पहले किसी और को पता चल जाती है तो वो बंदा एडवांटेज में रहेगा। अब ये जो को लोकेशन स्कैम था ना, ये पूरा जो, जो चक्कर ये बहुत साल चला। बहुत साल में ये सब ऑफिसर्स, उसके क्लाइंट ने करोड़ों बहुत बड़ी अमाउंट में पैसा कमाया। पैसा कमाया तो ठीक है, वो पैसा फॉरेन में रीड आउट भी कर दिया, रीड आउट भी कर दिया। उसके बाद कहीं जाके sebi एनएसई को सब पता चला तो उन लोगों ने इन्वेस्टिगेशन एस्टैब्लिश की। अब मैं बताता हूं, ये जब जो न्यूज आ रही थी ना, तो वो न्यूज को sebi ने इतना दबाया, या तो जो भी अथॉरिटीज है जो बाहर नहीं निकलना चाहते उसने इतना दबाया कि इस न्यूज को बहुत बहुत कम कवरेज मिला, बहुत कम, कि काफी सारे लोगों को तो उस टाइम पे भी पता नहीं था कि यार ये इतना बड़ा स्कैम हो गया मार्केट में, वो भी टॉप अथॉरिटी के ऑफिशियल्स ने कर लिया, तो हम क्या करें बैठे बैठे, राइट। और आज तक बहुत बड़ी एक अच्छी कॉन्फ्रेंस करके उन सभी ऑफिसर्स के नाम पब्लिकली डाल के, उनके ऊपर बड़ी पेनल्टी लगा के, उनको जेल में डाल के कि भी इतना बड़ा स्कैम हो चुका है, इतने रुपए चले गए, क्या वो रुपए वापस आएंगे, ये सब चीज़ों का कोई रिजल्ट आपको कोई कहीं पे भी नहीं मिलेगा। और गिनी चुनी वेबसाइट्स में इसका डिटेल ब्यौरा दिया गया है। देखना, उस टाइम पे मैं इतना फ्रस्ट्रेट हुआ था, मैंने वीडियोस भी बनाए थे, मैंने sebi को ईमेल लिखे थे, मैंने एनएसई को ईमेल, कुछ ट्रिब्यूनल्स होती है उसको ईमेल लिखे थे, कोई कभी कोई चीज़ का मुझे आंसर नहीं मिला। काफ़ी सारे जर्नलिस्ट इसके पीछे भागे थे इन्वेस्टिगेट करने के लिए, उनको कभी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिली। तो मुझे ना उस टाइम से काफ़ी सारी सीख मिली थी ये सब चीज़ों के बारे में, क्योंकि सबसे बड़ा क्वेश्चन हुआ था कि इंटीग्रिटी, इंटीग्रिटी कहाँ गई जब इतना बड़ा स्कैम और इनके खुद के ऑफिसर्स इन्वॉल्व थे, तो इंटीग्रिटी की तो हम बात ही क्या करें। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है। जो लोग फ्रीक, फ्रीक ट्रेडिंग के बारे में कंप्लेन कर रहे हैं ना, प्लीज़ आप थोड़ा रिसर्च करो, आपको पता चलेगा कि कुछ चीज़ ऐसी होती है कि जो शायद चार्ट में भी नहीं दिखेगी, जिसका आपका ट्रेडिंग के साथ लेना देना नहीं है, पर गेम हो चुकी होती है। ठीक है, अब इसको रिलेट करते हैं फ्रीक ट्रेड के साथ। तो दो मिनट लेके जो लोग बहुत ही, जिनको पता ही नहीं है कि अरे यार ये फ्रीक ट्रेड क्या है, तो सिर्फ एक मिनट लेके उनको समझा देता हूं, बाद में आगे बढ़ते हैं। फ्रीक ट्रेड मतलब क्या कि जब मार्केट ओपन होता है और मार्केट पूरे दिन ट्रेड करता है, तो जैसे कि एफ एन ओ में कुछ रेंज डिसाइड होती है कि भाई आपको, अ, इंडेक्स ट्रेडिंग करना है या तो स्टॉक ट्रेडिंग करना है, तो एक पर्टिकुलर रेंज के ही आप ऑर्डर प्लेस कर सकते हो, राइट। ऐसा तो नहीं कि यार निफ्टी फिफ्टीन थाउजेंड चल रहा है, चलो मैं तो बीस हज़ार पे ऑर्डर डालूंगा, उन्नीस हज़ार पे, तो ये बात इलॉजिकल लगती है, ऐसा होना भी नहीं चाहिए, उसकी वजह से काफ़ी और लोगों को भी प्रॉब्लम हो जाएगा। उसी तरह से ऑप्शन में प्रीमियम होता है, तो प्रीमियम पे भी कुछ रेंज होती है। अब वो रेंज क्या होती है, टेक्निकली रेंज पाँच परसेंट है कि दस परसेंट, वो बातें जाने देते हैं। पहले रेंज हुआ करती थी, रेंज के हिसाब से आप ऑर्डर डाल सकते थे। अब उसमें क्या हो रहा था, उसमें ये हो रहा था कि कई बार जैसे कि मार्केट जो ओपन होता है तो कई बार सडन मूवमेंट आ जाती है, कई बार बीच में वोलेटिलिटी सडन इंक्रीज हो जाती है, तो ट्रेडर्स को क्या करना था कि ऑर्डर्स डालने थे, तो उनके ऑर्डर वो रेंज की वजह से एग्जीक्यूट नहीं हो रहे थे, क्योंकि रेंज तो डिफाइन हो चुकी है। अब मार्केट में सडन वोलेटिलिटी आ गई, मार्केट ओपन हुआ तो उसका कुछ अलग कैलकुलेशन है, मार्केट में बीच में कहीं पे वोलेटिलिटी आ गई, तो काफ़ी लोगों के ऑर्डर्स एग्जीक्यूट नहीं होते। तो ये बहुत बड़ा एक प्रॉब्लम था उस टाइम पे। और अगर आप फोरम्स वगैरह देखोगे तो काफ़ी सारे लोग कंप्लेन भी करते थे और कि भाई ये मुझे ये प्रीमियम में एंटर होना था, नहीं हो पाया, यहाँ पे एग्जिट होना था, नहीं हो पाया, ये ऑर्डर एग्जीक्यूट करना था, नहीं हो पाया मेरे से, तो ऐसा होता था। तो स्टॉक एक्सचेंजेस ने स्पेशली जो एनएसई वगैरह है, उन्होंने ऐसा सोचा कि ये जो एग्जीक्यूटिव रेंज, टेक्निकल वर्ड ये है कि ये एग्जीक्यूटिव रेंज है, इसको हम रिमूव कर देते हैं।
अब काफ़ी सारे स्टॉक एक्सचेंजेस वर्ल्ड में ऐसे चल रहे हैं कि जिन्होंने ये रेंज नहीं रखी। अब रेंज नहीं रखी तो इन लोगों का लॉजिक देखो क्या था कि चलो हम डिमांड सप्लाई को डिसाइड करने देते हैं, कोई भी एक रेंज नहीं रखनी है। तो एक टाइम पे अच्छा लगेगा कि चलो इससे होगा क्या कि चलो जो लोग कंप्लेन कर रहे थे कि हमारे ऑर्डर्स एग्जीक्यूट नहीं हो रहे, उनके ऑर्डर भी शायद फिल होने लगेंगे, ठीक है, एरर नहीं आएगी। पर अब क्या हुआ पता है कि अब let the demand supply play. अब तो ये अगस्त 16 में ये डिसीजन लिया गया और उसके बाद दो तीन इवेंट आ गए ऑलरेडी FREAK TRADES के, और मुझे लगता है बहुत आने वाला है जब तक इसका सॉल्यूशन ना निकाले। इसके हुआ क्या पता है कि वाइल्ड मूवमेंट आई कि जो नहीं आनी चाहिए थी। अब क्या हुआ, डिमांड एंड सप्लाई, अब तो कोई रेंज नहीं बची। तो कुछ ब्रोकर्स होते हैं, उनके बड़े बड़े क्लाइंट होते हैं, कोई ना कोई रीजन की वजह से कहीं पे ऊपर नीचे ऑर्डर डाल दिया। अब बाद में उसको बोल दिया कि मिस्टेक हो गई, नहीं होगी, जो भी है, या तो डिमांड सप्लाई। उसकी वजह से हुआ क्या कि जब आप मार्केट ऑर्डर हम लोग एग्जीक्यूट करते हैं तो मार्केट ऑर्डर हमने डिसाइड किया होता है कि चलो ये प्राइस पे होना चाहिए, तो उससे कहीं दूर जाके एग्जीक्यूट हुआ, तो वो तो एक प्रॉब्लम हो गया, गए काम से। और जहाँ पे स्टॉप लॉस रखा है तो मार्केट इस तरह से मूव हो रहा है कि स्टॉप लॉस ट्रिगर होकर आपको मार्केट से निकल गया, आपको आप, आप एक्चुअली लॉस में थे नहीं, आपको स्टॉप लॉस नहीं लगना चाहिए था, पर वो एक दो सेकंड के काम में स्टॉप लॉस लग के आप मार्केट से निकल गए, आपने लॉस बुक किया। तो सभी जगह पे ये FREAK TRADE ने कॉम्प्लेक्स खड़ा कर दिया। दूसरा कि ये जो मिली सेकेंड्स में होता है, इसकी वजह से क्या होता है कि कई बार चार्ट पे ये दिखता ही नहीं है कि कहाँ पे क्या हो गया। उसके लिए बहुत ही डेटा और अच्छा सा टेक्नोलॉजी चाहिए कि हाँ भाई ये ऐसा हुआ है। दूसरी बात कि सबसे सबसे बहुत बहुत और इम्पोर्टेंट चीज़ कि जब sebi या तो स्टॉक एक्सचेंजेस कोई भी ये चीज़ डिसाइड करते हैं तो मुझे ताज्जुब सबसे बड़ी बात का ये होता है कि क्या इनके पास कोई रिस्क मैनेजमेंट डिपार्टमेंट नहीं है, क्या इनके पास कोई इम्पैक्ट एनालिसिस डिपार्टमेंट नहीं है कि ओके चलो तुमको ये प्रॉब्लम लगा, तुम उसके सॉल्यूशन में ये निकाल रहे हो, तो ये सॉल्यूशन की वजह से क्या कुछ प्रॉब्लम आ सकते हैं। एक छोटी सी सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट फर्म होती है ना, वो भी एक सॉफ्टवेयर बनाती है तो उसका एक इम्पैक्ट एनालिसिस होता है, उसका एक रिस्क में अगर वो अगर वो कोई हेल्थ केयर सॉफ्टवेयर बनाती है, अगर वो कोई पेमेंट प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर बनाती है और उसमें एक ही फीचर ऐड करना हो ना, एक छोटा सा फीचर क्लाइंट बोलता है कि ये एक फीचर करके दो, तो वो लोग इम्पैक्ट एनालिसिस करते हैं कि फीचर तो लगा देंगे पर उसके क्या नेगेटिव इम्पैक्ट आ सकते हैं, क्या पॉजिटिव इम्पैक्ट हो सकते हैं। तो कई बार sebi या तो एनएसई ये सब जो डिसीजंस लेते हैं, मेरा अभी तक का एक्सपीरियंस बताओ, मुझे ऐसा लग रहा है कि क्या उनकी टीम में कोई ऐसा कुछ है ही नहीं कि रिस्क मैनेजमेंट, इम्पैक्ट एनालिसिस, मतलब कुछ भी नहीं, ये सर्कुलर डाल दो और सर्कुलर दे दो, ठीक है। दूसरी बात कि मैं FREAK TRADE को अभी तक वीडियो क्यों नहीं बनाया, मैंने इसलिए नहीं बताया कि ठीक है फ्रस्ट्रेशन बोल सकते हैं, कंप्लेन कर सकते हैं, बट आइडियल तरीका यह है कि इस चीज़ को सही प्लेटफॉर्म पे ले जाए। इसका मतलब क्या है कि जो ब्रो आजकल जो डिस्काउंट ब्रोकर काफ़ी सारे अच्छे हैं, ठीक है, zerodha बोल लो, फायर्स बोल लो, अपस्टॉक बोल लो, तो उनके पास ट्रेडर्स का वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है। एक दो पाँच दस रिटेल ट्रेडर ऐसा बोल देंगे कि हम ट्रेड नहीं करेंगे या तो ये गलत है FREAK trade, तो मुझे नहीं लगता कि इससे इन लोगों को कुछ फर्क पड़ने वाला है, टू बी ऑनेस्ट। बेटर ये तो हमारा मेरे मेरा खुद का कोलाब्रेशन चार या पांच ब्रोकर्स के साथ, तो मैं ट्राई करता हूँ कि मैं उनको इन्फ्लुएंस करूँ, क्योंकि ब्रोकर्स का एसोसिएशन होता है जो sebi को रिप्रेजेंट करता है, एनएसई के साथ बात कर सकता है। तो मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं उनको इन्फ्लुएंस करूँ, वो आगे जाके इन्फ्लुएंस करे, राइट। क्योंकि ब्रोकर के पास इनका वॉल्यूम होता है। अगर ब्रोकर अच्छी तरह से प्रोटेस्ट करे या तो इन्फ्लुएंस करे तो उनकी बात का वेटेज हो सकता है कंपेयर टू हमारी बात का। तो सबसे पहला तो मेरा रीज़न यही था, और मैं काफ़ी सारे ब्रोकर्स के साथ कनेक्टेड भी हूँ। दूसरी बात कि जैसे कि zerodha का फाउंडर का आर्टिकल पढ़े तो उन्होंने बहुत अच्छा सजेशन दिया है, और वही सजेशन मैं ये डिस्कस करता हूँ कि जहाँ तक हो सके आप हमको लिमिट ऑर्डर यूज़ करो। जब बाय करो तो भी लिमिट ऑर्डर यूज़ करो, सेल करो तो भी लिमिट ऑर्डर यूज़ करो, और स्टॉप लॉस में भी आप एसएल limit order use करो, तो इससे काफ़ी ज़्यादा रिस्क मैनेजमेंट हो जाएगा। हम ये नहीं कह सकते कि हाँ हम हंड्रेड परसेंट बच जाएंगे, पर हमारा काम है कि रिस्क मैनेजमेंट करना, मैक्सिमम रिस्क मैनेजमेंट इससे हो सकता है। ये बात से मैं एग्री करता हूँ। तो इससे बचने का अभी ये तरीका है। अब लिमिट ऑर्डर, लिमिट ऑर्डर में भी एक और प्रॉब्लम आ रहा है कि अगर हम सभी लोग लिमिट ऑर्डर यूज़ करना चाहें, चाहेंगे तो चांसेस ज़्यादा है कि काफ़ी सारे ऑर्डर्स एग्जीक्यूट भी नहीं होंगे। पर यहाँ पे हमें डिसाइड करना पड़ेगा कि क्या FREAK trade से बचना है या ऑर्डर ना एग्जीक्यूट हो उसे चल जाएगा, तो वो भी एक अभी डिबेट का टॉपिक है। पर for the time being limit order use करना चालू कर दो। दूसरी बात कि जो लोग ऑप्शंस में हेजिंग करते हैं, मेरे काफ़ी सारे पोर्टफोलियो हेजिंग वाले हैं, तो हमने हेजिंग में ये देखा कि हेजिंग में क्या होता है कि for a second, for a one second और two second M to M loss एकदम बड़ा हो जाता है। कि जैसे कि आ, मैंने एक्सपेक्ट किया होता है कि मेरा एम टू एम लॉस कोई भी टाइम पे दो हज़ार, पाँच हज़ार, आठ हज़ार दिखाना चाहिए, तो वो पचास हज़ार के ऊपर लाख दिखाई देगा, बट उसका मुझे इम्पैक्ट नहीं आया। मैंने हेजिंग में ये देखा, क्योंकि कई बार क्या होता है, जैसे कि मेरी कैपिटल है ट्वेंटी फाइव लाख, ठीक है, जैसे कि अभी जो पोर्टफोलियो बताया था, तो कहीं पे सोचो कि मैं दस लाख की कैपिटल से ट्रेड कर रहा हूँ और मैंने almost eighty ninety percent capital use कर ली, और मार्केट में कुछ ये FREAK trade जैसा मूवमेंट आया और या तो कुछ सडन मूवमेंट आई, तो सडन मूवमेंट आती है तो मुझे कॉल आ जाता है, ईमेल आ जाता है कि फटाक से अपनी कैपिटल डालो वरना प्रॉब्लम होगा। तो ये FREAK trade के दौरान मैंने देखा कि उनका कोई कॉल वगैरह नहीं आता, क्योंकि ये मिली सेकंड में होता है ना, तो बाय द टाइम ये लोग नोटिस करेंगे, बाय द टाइम ये लोग कॉल करेंगे, उतनी देर में तो फिर से वहीं का वहीं चला जाता है। तो ऑप्शंस में जो लोग हेजिंग कर रहे हैं, तो मेरा ये पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं हेजिंग वाले ट्रेड ही डालता हूँ ऑप्शंस में, तो उस टाइम पे मुझे दिखता है कि एम टू एम लॉस एकदम हो गया, पर मुझे कोई ब्रोकर का कॉल नहीं आता या तो मुझे उसके ऊपर कुछ करना पड़ता है, क्योंकि it's a matter of milliseconds कि क्या होता है, राइट। तो वो आप एक यूज़ कर सकते हो। दूसरी बात जैसे कि zerodha के फाउंडर ने उनके आर्टिकल में लिखा हुआ था कि वो लोग इंटरनली ये डिसाइड कर रहे हैं इम्पैक्ट कॉस्ट एनालिसिस के हिसाब से या तो डायनामिक रेंज वो खुद एस्टैब्लिश कर दे। जैसे जैसे मार्केट मूव हो रहा है तो एक डायनामिक रेंज एस्टैब्लिश कर दे, तो उसके बाहर के ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होना चाहिए। तो इनडायरेक्टली ब्रोकर काफी ब्रोकर ये सॉल्यूशन क्रिएट कर रहा है, जो सॉल्यूशन कोई ना कोई सॉल्यूशन हमको स्टॉक एक्सचेंज या तो sebi के पास से मिलना चाहिए था। उनका एक अलग और लॉजिक है जो भी अच्छा लॉजिक है कि अगर zerodha ने ये इंप्लीमेंट कर दिया और बाकी ब्रोकर्स ने भी ये इंप्लीमेंट कर दिया तो ओवरऑल क्या होगा कि मेजोरिटी 50-70% जो ब्रोकर्स हैं वो लोग अगर डायनामिक रेंज या कुछ भी करके एक सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि हम FREAK TRADE से बच सके, तो ओवरऑल ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कहीं हद तक हो जाने वाला है। या तो एक टाइम पे यही सॉल्यूशन फिर एनएसई भी एस्टेब्लिश कर लेंगे कि हाँ अभी 70% ब्रोकर ये डायनामिक रेंज या तो जो भी एनालिसिस करके ये लोग कर रहे हैं तो चलो ये वर्क कर रहा है तो वो भी डायरेक्ट ही हम दे देते हैं, राइट। पर एक बहुत बड़ी बात देखो आप लोग कि जैसे कि कुछ डिस्काउंट ब्रोकर हैं वो सोच रहे कि नहीं ये गलत हो रहा है, और उनके पास टीम है ब्रेनस्टॉर्म करने के लिए, रिस्क मैनेजमेंट टीम है, कहीं ना कहीं वो लोगों से बात कर रहे हैं और सॉल्यूशन लाने की ट्राई कर रहे हैं। तो मुझे ताजुब हो रहा है कि अगर एक ब्रोकर ये कर सकता है तो ये एक एक्सचेंज क्यों नहीं कर सकता? क्या इन लोगों का काम यही है कि आए दिन कुछ भी सर्कुलर लेके आ जाने का और सर्कुलर लेके बोल देने का कि अब ये करो करो, तुम एक नहीं 100 चेंजेस लाओ, no need to worry about it. पर पूरे इंडिया के ट्रेडर तुम्हारे ऊपर डिपेंड होते हैं। क्या तुम्हारे पास एक सिंपल प्रोसेस नहीं है रिस्क मैनेजमेंट की? मेरा तो इतना ही क्वेश्चन है। कोई भी फीचर कोई भी सर्कुलर लाते हो फिर क्या होता है, फिर अब फिर आएगा दो महीने में कि पहले ये sebi ने एनएसई ने ये डिसाइड किया था, अब हम ये कर रहे हैं, अब रिटेल ट्रेडर के पास ये फीडबैक मिला। पर यार तो तुम इतना रिएक्टिव प्रोसेस, इतनी बड़ी एक्सचेंज लेके बैठे हो और तुम इतना रिएक्टिव प्रोसेस रखते हो, तो ये अनबिलीवेबल चीज़ है। कुछ तो चीज़ ऐसा लगता है कि क्या हो रहा है यहाँ पे। और दूसरी बार जब जब ये FREAK TRADE होगा या तो कुछ और ट्रेड होगा जहाँ पे आएगा कि हाँ एनएसई ने बोला कि ये ट्रेड एक ब्रोकर पार्टिसिपेंट्स की वजह से एरर में लग गया था, अब पता नहीं एरर थी कि क्या थी, पर उस पर क्या होता है पता है, 50,000 की पेनल्टी, 1 लाख की पेनल्टी, एक वीक के लिए ब्रोकर का अकाउंट सस्पेंड कर दिया, एक महीने के लिए, 6 महीने के लिए सस्पेंड कर दिया। ये सस्पेंशन से क्या होगा पता नहीं कि वो एक ट्रेड में से उसके क्लाइंट ने कितने करोड़ कमा लिया, राइट। तो ये हमेशा क्या होता है पता है, एनएसई से भी आइडेंटिफाई करते हैं कि अच्छा ये ब्रोकर की वजह से ऐसा हुआ, ये ग्लिच की वजह से ऐसा हुआ, इतनी पेनल्टी लगा देते। पर इस penalty, penalty is not a solution. आपका इंटरनल इतनी बड़ी टेक्नोलॉजी लेके बैठे हो तो आपके पास कोई ऐसी टीम नहीं है जो क्वेश्चन कर सके कि अच्छा आप ये रूल ला रहे हो तो चलो एक एनालिसिस करते हैं, चलो ब्रोकर्स को इंक्लूड करते हैं जो आजकल डिस्काउंट ब्रोकर 50-70% वॉल्यूम लेके बैठे हैं, चलो उनके पास ये सबसे पहले एक सर्कुलर बना के जाते हैं, उनको बोलते हैं कि ये कितना वाजिब रहेगा, कुछ भी डिस्कशन नहीं, कुछ भी सीधा इंप्लीमेंटेशन। तो जो हो रहा है वो इतना अच्छा तो नहीं हो रहा है, बट एक और रीज़न है कि मैंने ये वीडियो क्यों लेट बनाया, क्योंकि मैं थोड़ा अभी आदी हो गया। जैसे हमारी जो स्किन होती है ठीक हो गई मेरी स्किन कि यार मुझे पता है कि कुछ चीज़ें अनफेयर हो रही है, मुझे पता है कि कहीं पे लॉस हो रहा है, पर मुझे लगता है कि इनके सामने बहुत बड़ा रिप्रेजेंटेशन चाहिए होगा, जो ट्रेडर्स या कुछ पॉसिबल नहीं है कि हमारे पास इतना वेटेज हो। तो कहीं ना कहीं stock market में एक बार मैंने चीज़ों को एडजस्ट करना भी सीखा, जो काफ़ी लोग काफ़ी लोग ऐसे हैं जो मेरे कनेक्ट में हैं, वो बोलते हैं कि क्या इतना डिस्कस करना, क्या इतनी कंप्लेन करनी है, एडजस्ट कर लेते हैं। तो मैं थोड़ा उस चुकाव में भी आ गया हूँ कि एडजस्ट कर देते हैं मेरे प्रीवियस एक्सपीरियंस के हिसाब से। इसका मतलब ये नहीं है कि मैं कंप्लेन नहीं कर रहा हूँ, और इसका मतलब ये नहीं कि जो stock market में इवेंट होते हैं मैं उसके साथ कनेक्टेड नहीं हूँ, पर अभी ऐसा हो गया कि मुझे पता है कि एक्चुअली नेक्स्ट हेडलाइन क्या आने वाली है एनएसई की तरफ से और नेक्स्ट हेडलाइन sebi की तरफ से क्या आ रही है, क्योंकि जो ये बड़े बड़े ब्रोकर्स हैं ना, उनका भी काफ़ी बार ये लोग नहीं सुनते हैं और नहीं मानते हैं, इनको जो करना है वो वही करते हैं। और एटलीस्ट हमारे पास ऐसी एक अच्छी चीज़ है कि आजकल जो डिस्काउंट ब्रोकर्स हो गए वो अच्छी तरह से ध्यान रख रहे हैं, तो चलो उनके थ्रू जब हमारे ऑर्डर जाते हैं तो चलो वहाँ पे एक विंडो क्रिएट करके कुछ ना कुछ सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। ये एक आखिरी होप बची है, इसके सिवाय कोई और एक्चुअली होप नहीं है, राइट। तो काफ़ी सारा मैंने डिस्कस कर लिया, काफ़ी सारे मैंने व्यू पॉइंट्स बता दिए। At the end of the day अभी के लिए तो लिमिट ऑर्डर ही यूज़ करो हर एक की जगह, इवन स्टॉप लॉस भी। और ऑप्शंस में हेजिंग करते हो तो मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से बता रहा हूँ कि उसमें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। बाकी बिजनेस है हमारा ये stock market, हमें उसके साथ चलना पड़ेगा कोई ना कोई तरीके से, चाहे जो पॉलिसीज चेंज होती रहे, राइट। VIDEO अच्छा लगे तो लाइक लाइक करना, कमेंट करना, सजेस्ट करना, सब्सक्राइब करना। आपके क्वेश्चन, इनपुट्स, थॉट्स, प्रोसेस जो भी है मैं उसको वेलकम करता हूँ। साथ में मिलकर सीखेंगे, साथ में मिलकर आगे जाना है। और मेरे साथ ईमेल या Whatsapp के थ्रू आप जुड़ सकते हो। Thank you, thank you very much.